Madhya pradesh में अपनी सत्ता बचाने में नाकाम रही कांग्रेस में आपसी घमासान जारी है। राज्य में विधानसभा के उपचुनाव होने वाले हैं, लेकिन कांग्रेस के नेता एकजुट होने के बजाय आपस में ही लड़ रहे हैं। Madhya pradesh के Social Media में एक पोस्टर जबरदस्त वायरल हो रहा है। पोस्टर jitu patwari के पक्ष में है...जिसमें लिखा है कि न राजा न व्यापारी...अबकी बार jitu patwari। सियासी जानकारों की बात माने तो इसमें digvijay singh को राजा, Kamalnath को व्यापारी के रूप में बताया गया है...क्योंकि digvijay singh को अब भी लोग राजा ही कहते हैं, उन्हें राजा ही कहा जाता है...जबकि Kamalnath पहले से ही बिजनेस टाइकून माने जाते हैं और हैं भी। हालांकि जब इस सिलसिले में पूर्व मंत्री और कांग्रेस के नेता PC Sharma से मीडियाकर्मियों ने सवाल पूछे तो उन्होंने पत्रकारों को साफ कर दिया कि अभी तो कमलनाथ ही हैं, बाद में तहसीलदार और पटवारी को देखेंगे।
देखिए, अभी हमारा एक ही संकल्प है कि जो ये लिखा हुआ है कमलनाथ जी के नेतृत्व में एक बार सरकार फिर बनाना है। बाकी patwari और तहसीलदार, कलेक्टर, इन सब की बात बाद में करेंगे।
इस पोस्टर के वायरल होते ही Madhya pradesh की राजनीति गर्मा गई। बीजेपी को मौका मिल गया। बीजेपी अब तंज कस रही है, कह रही है कि पोस्टर के माध्यम से jitu patwari अब digvijay singh और कमलनाथ को वनवास भेजने की जुगाड़ में लग गए हैं और जुगत कर रहे हैं।
कांग्रेस का ये संक्रमण काल है, वहाँ जितने भी हैं, अभी कुछ दिन पहले आदरणीय जयवर्धन जी का पोस्टर था भावी मुख्यमंत्री के रूप में, माननीय nakulnath जी खुद कह ही चुके हैं। अब राजा ना व्यापारी, jitu patwari, मेरे को तो समझ नहीं आ रहा है। मैं तो मानता हूं कि ना patwari ना व्यापारी, अब की बार जनता की बारी। इस बार जनता की बारी रहेगी और जनता तय कर देगी आने वाले चुनाव में कि कांग्रेस कहां तक नीचे हाशिए पर जाएगी।
वैसे ये पहला मामला नहीं है जब इस तरह के पोस्टर वायरल हुए हों। इसके पहले digvijay singh के बेटे jaiwardhan singh का भी एक पोस्टर वायरल हो चुका है। इस पोस्टर में jaiwardhan singh को Madhya pradesh का भावी मुख्यमंत्री बताया गया था, जिसके बाद कमलनाथ के बेटे nakulnath का Social Media में एक वीडियो वायरल हुआ, जिसमें nakulnath कह रहे हैं कि वो Madhya pradesh में होने वाले उपचुनाव में युवाओं का नेतृत्व करेंगे और जो कमलनाथ सरकार के युवा मंत्री थे वो उनका साथ देंगे। वैसे 2018 के विधानसभा चुनाव के पहले भी कांग्रेस में गुटबाजी चरम पर थी और इसी गुटबाजी के कारण से कमलनाथ की कुर्सी भी चली गई। अगर कांग्रेस में गुटबाजी का दौर ऐसे ही चलता रहा तो उपचुनाव के बाद दोबारा Madhya pradesh की सत्ता पर काबिज होने का सपना कांग्रेस के लिए सपना ही बनकर रह जाएगा।